ना बेसन, न मैदा, न सूजी, आज हम बनाने जा रहे हैं आधा कप गेहूँ के आटे से कुरकुरे क्रिस्पी एकदम यूनिक लाजवाब नाश्ता। हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का RC masala kitchen में स्वागत है। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने ये बॉयल आलू लिया है, ये वज़न में 400 ग्राम आलू है, तो इसको हमने बॉयल करके ठंडा कर लिया है। अब इसको हम मैश करेंगे तो फॉक की मदद से इसको हम प्रेस करके इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। तो ये आलू देखिए अच्छे से मैश हो चुका है। अब इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा हुआ हम प्याज ऐड करेंगे। एक चम्मच हम इसमें चाट मसाला ऐड करेंगे। चाट मसाले से बहुत अच्छा स्वाद आएगा। आधा चम्मच हम इसमें जीरा ऐड करेंगे। एक चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे। बारीक कटा हुआ दो हरी मिर्च इसमें ऐड करेंगे। एक इंच ग्रेट किया हुआ हम अदरक ऐड करेंगे। बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती ऐड करेंगे और स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक चाट मसाले में भी होता है, इसलिए कम मस, हम नमक ऐड करेंगे। इसके बाइंडिंग के लिए हम चार चम्मच चावल का आटा ऐड करेंगे और सभी चीज़ को अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका डो तैयार कर लेंगे। आप चावल के आटे की जगह पर कॉर्न स्टार्च भी ले सकते हैं, अरारोट भी ले सकते हैं, जो आपको इच्छा हो। तो देखिए ये बिल्कुल डोसा बन गया है। अब इसमें से हम थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेंगे, बिल्कुल नींबू के बराबर हमको बाल बनाना है। तो इस तरह से हम थोड़ा सा पोर्शन लेकर के हाथ से अच्छे से प्रेस करते हुए हम बाल बना लेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने बाल बना लिया है। अब इसको दूसरे हाथ पर रख के थोड़ा सा हम प्रेस करके इसको चपटा कर लेंगे और थोड़ा सा हम फैला करके इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे इस तरह से। और इधर देखिए हमने पनीर लिया है क्यूब्स में कटा हुआ। अब एक एक पनीर के टुकड़े को लेंगे और इसमें हम रख देंगे बीच में। अब इसको चारों तरफ से हम अच्छे से कवर कर देंगे। तो देखिए ये कवर हो चुका है। अब इसको हम हाथ में लेकर के बिल्कुल प्रेस करके हम इसको गोला सा बाल की तरह बना लेंगे। तो देखिए ये गोला बाल हो गया है। अब इसको हथेली में रख के हम गोल गोल घुमा लेंगे, जिससे बहुत अच्छे से ये बाल तैयार हो जाएगा। तो देखिए बहुत अच्छा सा एकदम गोला सा बन गया है। तो इसी तरह से हम सारे डो से बाल तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने सारे डो का बाल तैयार कर लिया है इस तरह से। अब हम स्लरी तैयार करते हैं। तो आधा कप हम लेंगे गेहूँ का आटा और एक चम्मच हम इसमें चिली फ्लेक्स लेंगे। स्वाद के अनुसार इसमें नमक ऐड करेंगे। बारीक कटी हुई धनिया पत्ती ऐड करेंगे। अब थोड़ा थोड़ा हम इसमें पानी ऐड करेंगे और इसका स्लरी तैयार करेंगे। एक साथ पानी नहीं ऐड करेंगे। हमको एक गाढ़ा सा स्लरी तैयार करना है, बिल्कुल गुठली ना हो इसमें। तो देखिए इस तरह से स्लरी चम्मच पे अच्छे से कोटेड हो जा रही है। इसी तरह की स्लरी तैयार करना है। अब एक बाल को लेंगे और इसमें डिप करेंगे और अच्छे से इसको हम डिप कर लेंगे। तो ये अच्छे से डिप हो गया है। अब चम्मच से हम जो है बाल को निकाल लेंगे और इस तरह से इसको गरम तेल में हम डाल देंगे।
तो इसी तरह से हम बाल को डालेंगे। तो जितना पैन में आएगा बस उतना ही बाल हम डालेंगे। और गैस का फ्लेम जो है मीडियम रखेंगे। अब ऊपर से हम चम्मच से इस पर गर्म ऑयल डालेंगे इस तरह से। इससे क्या होगा कि हमारा ये नीचे से भी फ्राई होगा नाश्ता और ऊपर से भी थोड़ा सा तेल डालने से ये सेक जाएगा, जिसे पलटने में बहुत ही आसानी रहेगा। अब एक तरफ़ से जब अभी हमारा थोड़ा सा सुनहरा हो चुका है तो हम इसको पलट लेंगे दूसरी तरफ़। तो देखिए हमने सारे नाश्ते को पलट दिया है दूसरी तरफ़। तो इस तरह से हम अलटते पलटते हुए इसको दोनों तरफ़ से क्रिस्पी होने तक तल लेंगे। तो ये देखिए हमारा दोनों तरफ़ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो ये नाश्ता हमारा दोनों तरफ़ से क्रिस्पी हो गया है और कितना अच्छा ये सेका हुआ है। तो इस तरह से एक बार आप गेहूँ के आटे का नाश्ता बना के देखिए, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। तो देखिए ये कितना अच्छा जो है बना हुआ है। अब इसे हम एक छन्नी में निकाल लेंगे, जिससे क्या होगा कि जो भी एक्स्ट्रा तेल है ये निकल जाएगा। तो देखिए हमने नाश्ते को एक छन्नी में निकाल लिया है, अब इसे एक प्लेट में हम निकाल देंगे। तो इसी तरह से बाकी बचे हुए नाश्ते को भी हम तल लेंगे। तो देखिए हमने सारे नाश्ते को तल लिया है, तो ये हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। अब आइए इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो हमने इसे टमाटो केचप के साथ सर्व किया है। आप इसे पुदीना और धनिया की हरी चटनी के साथ भी सर्व करिए, उसके साथ भी इसका स्वाद बहुत अच्छा आता है। तो देखिए हम आपको एक नाश्ता दिखाते हैं। तो देखिए ये कितना अच्छा बना हुआ है। तो दोस्तों देखने में ये जितना अच्छा है, खाने में कहीं उससे ज़्यादा अच्छा है। और देखिए ये कितना क्रिस्पी बना हुआ है और अंदर से भी कितना अच्छा और टेस्टी बना हुआ है। तो देखिए कितना ही अच्छा बना हुआ है। तो एक बार इस तरह से आप गेहूँ के आटे का नाश्ता बना करके देखिए, बहुत ही अच्छा बनता है। तो दोस्तों ये हमारी रेसिपी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए। और प्लीज़ प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।